So in this video we are going to learn about NCERT 90 day challenge. First of all we have to learn about what is the 90 day challenge. Like आप में से बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे होंगे जिन्होंने UPSC के लिए तैयारी शुरू की होगी और वो भी चार से पाँच महीने से NCERT पढ़ रहे हैं, बट स्टिल उनको लग रहा है कि उनके NCERT फिनिश नहीं हो रही है। या फिर कुछ एस्पिरेंट ऐसे भी होंगे जो एक दो महीने से NCERT पढ़ रहे हैं और वो एक से दो महीने के अंदर अंदर सिर्फ एक ही सब्जेक्ट के अंदर उलझ के रह गए हैं। लाइक अगर वो हिस्ट्री पढ़ रहे हैं तो वो सिर्फ हिस्ट्री ही पढ़े जा रहे हैं, वो नेक्स्ट सब्जेक्ट पर स्विच नहीं कर पा रहे हैं। या फिर आपने NCERT पढ़ दी है, आपने फिनिश कर ली है NCERT को, बट स्टिल आप उसको रिकॉल नहीं कर पा रहे हैं, रिवाइज नहीं कर पा रहे हैं। अगर आप इस कैटेगरी में हैं then this video is only for you as well as for those aspirant जिन्होंने अभी तक तैयारी को शुरू नहीं किया है, जो ये सोच रहे हैं कि उनको तैयारी शुरू करनी है, तो ये वीडियो आपके लिए भी है। आपको किन गलतियों से बचना है और NCERT को कैसे पढ़ना है, NCERT के नोट्स कैसे बनाने हैं, और वो भी नब्बे दिनों के अंदर, यानी कि तीन महीनों के अंदर। मेरे से बहुत सारे एस्पिरेंट बोलते हैं कि नब्बे दिनों में NCERT पढ़ना थोड़ा मुश्किल तो है, बट बिलीव मी, अगर आप इन सारे रिसोर्सेज को फॉलो करते हैं then three month is the more than enough for UPSC civil service examination for NCERT subject. ठीक है, इस तीन सब्जेक्ट को आप NCERT को इन तीन महीनों में UPSC के लिए कैसे पढ़ पाएंगे वो इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं। सो चलते हैं, एक एक चीज़ को समझते हैं। NCERT को UPSC की की क्यों बोला जाता है उसको समझेंगे, एक एक चीज़ को डिटेल में समझेंगे। But first of all we have to learn about what is the importance of the NCERT. Like आपने बहुत सारे टॉपर्स को सुना होगा जो NCERT के बारे में बात करते हैं, बट मल्टीपल टाइम्स उनको ये बात आपने उनके मुंह से सुनी होगी, the NCERT is the foundation of the UPSC, NCERT is the key for the UPSC examination. आपने बहुत सारे ऐसे स्टेटमेंट सुने होंगे। सबसे पहले समझते हैं कि NCERT को ऐसा बोला क्यों जाता है, इंपॉर्टेंस क्या है वो समझते हैं। NCERT की दो इंपॉर्टेंस है, फर्स्ट है फाउंडेशन बनाने में और सेकंड है फॉर प्रीलिम्स। फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग बनाना है तभी हम सब्जेक्ट को सही से पढ़ पाएंगे। फर्स्ट रीजन तो ये है। Now the second reason, second reason is the is the prelims. How? Prelims के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि हर साल कैसे UPSC के अंदर प्रीलिम्स में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ये मैं आपको 2021 तक अगर आप बता रहा हूँ, अभी 2022 और अगर 23 में अगर मैं 2024 की बात करता हूँ तो 2024 में तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए। अगर काउंट करेंगे तो ऑलमोस्ट 20 के आसपास आपको क्वेश्चंस देखने को, 20 से मतलब 20 में आपको मिनिमम बता रहा हूँ, ऑलमोस्ट 20 से 30 के बीच में आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे UPSC 2024 के अंदर। मैं आपको डायरेक्ट और स्टेटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चंस बता रहा हूँ, और खासकर इस बार क्वेश्चंस पूछे गए थे वो ज्योग्राफी से पूछे गए थे, ये इस बार की बात कर रहा हूँ। लेकिन अगर हम मोटा मोटे तौर पर समझते हैं तो हर साल अगर आप देखेंगे तो UPSC के अंदर करीब 24, 22, 24, 18, 23, 18, 23। सो अगर आप 15 से काउंट करते हैं तो हर साल 20 के आसपास क्वेश्चन हर साल पूछे जा रहे हैं NCERT से डायरेक्ट। तो NCERT प्रीलिम्स में इंपॉर्टेंट तो है ही है। काफ़ी लोग NCERT लीव करके जाते हैं। आप सोचिए अगर आपको NCERT से 20 से 22 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। अपन कट ऑफ के बारे में समझते हैं। 200 नंबर का पेपर होता है, कट ऑफ जाती है 100 के अराउंड।
और अगर हमें 24 क्वेश्चंस NCERT से मिलते हैं तो हम कितने मार्क्स ला रहे हैं? 44। आगे हमें कितने मार्क्स और लाने हैं? करीब हम 50 से 56 मार्क्स लाते हैं तो हम प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लेते हैं। तो आप सोच के चलिए कि हमारा 50% काम तो NCERT ही कर लेता है। तो NCERT हमारे लिए प्रीलिम्स में इंपॉर्टेंट है, ये बात हमने समझी कि NCERT की इंपॉर्टेंस क्या है। सो नाउ हम अब चलते हैं, चीज़ों को समझते हैं कि NCERT को पढ़ना कैसे है, NCERT को पढ़ते वक्त किन किन बातों को ध्यान में रखना है। फिर हम चीज़ों को समझेंगे तभी हम समझ में आएगा कि नब्बे दिनों में NCERT को फिनिश कैसे करना है। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल NCERT को पढ़ने से पहले you should to read the PYQ. जैसे कि मैंने आपको एक तरीका बताया कि पीवाईक्यू में कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, बट आपको एक बार पीवाईक्यू पढ़ना चाहिए। वाई? लाइक आप में से बहुत से एस्पिरेंट ऐसे होंगे जिनको लगता होगा कि UPSC डेट्स के बारे में पूछती है, UPSC किसी भी टॉपिक को उठा के ऐसे ही पूछ लेती है। ये आपका डाउट सोल्व तब होगा जब आप पीवाईक्यू पढ़ेंगे। अगर आपने एक बार पीवाईक्यू पढ़ लिए तो आपको समझ में आएगा कि UPSC कहीं से भी स्टेटमेंट उठा के नहीं पूछती है। UPSC के पूछने का एक लॉजिकल रीजनिंग है। अगर आपको वो रैशनल माइंडसेट समझ में आ गया तब आप NCERT को सही से यूटिलाइज कर पाएंगे। वो अपन किसी और एक वीडियो में बात करेंगे कि पीवाईक्यू का एनालिसिस कैसे करना है, बट आपको पीवाईक्यू शुरुआत में पढ़ना चाहिए। और जो वीडियो मैंने आपको कल बना के दिया था कि तैयारी शुरुआत कैसे करनी है, उसमें मैंने पीवाईक्यू के बारे में और दो तीन चीज़ें बताई थी। एक बार उस चीज़ को समझिएगा तब आपको समझ में आएगा कि मैं आपको पीवाईक्यू के बारे में इतना क्यों बता रहा हूँ। यहाँ पे मैंने दो पीवाईक्यू लिखे हैं, उसको अपन बाद में देखेंगे, पर first of all we should to learn about 90 day challenge. 90 day में NCERT को कैसे पढ़ना है, कैसे फिनिश करना है, इस बात को हम एक बार के लिए समझते हैं। फिर हम डायरेक्ट NCERT पे शिफ्ट होंगे, वहां से समझेंगे NCERT को पढ़ने का तरीका। देखिए, अगर हम एक सब्जेक्ट को उठाते हैं, शुरुआती तौर पे हम हिस्ट्री को उठाते हैं, ठीक है। उससे पहले एक बार हम ये समझ लेते हैं कि हमें कौन कौन से NCERT पढ़नी है, ताकि एक बार के लिए डाउट क्लियर हो जाएगा। हमें NCERT जिन सब्जेक्ट के लिए पढ़नी है वो है हिस्ट्री, पॉलिटी, पॉलिटी के साथ में हमें इकोनॉमी की NCERT पढ़नी है, ज्योग्राफी की NCERT पढ़नी है, और अगर आपका ऑप्शनल सोशियोलॉजी है तो आपको सोशियोलॉजी की भी NCERT पढ़नी चाहिए, और अगर आपके पास में टाइम है तो आपको सोशियोलॉजी की NCERT सभी को पढ़नी चाहिए। इन सभी के साथ में अगर आपको साइंस में ज़्यादा दिक्कत आ रही है तो आपको एट्थ, नाइन्थ और टेंथ इन तीन साइंस की NCERT को भी पढ़ना चाहिए। तो ये आपको टोटल NCERT है जो आपको पढ़नी चाहिए। सो एक बार के लिए हमने ये बात कर ली। अब हम समझते हैं 90 डे चैलेंज क्या है। For example we will take history, ठीक है। हिस्ट्री के लिए हमें कौन कौन सी NCERT पढ़नी रहती है, किन किन सब्जेक्ट की NCERT पढ़नी रहती है। हमें सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की NCERT पढ़नी रहती है, बट हम अब डिवाइड करते हैं और समझते हैं कि ओवरऑल हमें बुकें कैसे पढ़नी होती है। अगर हम बात करते हैं सिक्स की हिस्ट्री की बुक की, तो वो होती है एंशिएंट इंडिया की। एंशिएंट इंडिया यानी कि प्राचीन भारत की। मैं आपको एक बार के लिए NCERT खोल के बताता हूँ। देखिए, यहाँ पे एक जिक्र और कर रहा हूँ टेलीग्राम चैनल के बारे में। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आपको करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मैंने कंप्लीट NCERT की बुकों को डाला है जो UPSC के लिए इंपॉर्टेंट है, और यहाँ पे आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों की बुकें देखने को मिल जाती है। तो हम समझते हैं कि कौन कौन सी बुकें होती हैं। अगर हम बात करते हैं सिर्फ हिस्ट्री में, तो हिस्ट्री में क्लास सिक्स्थ में एंशिएंट इंडिया की बुक होती है। क्लास सेवन्थ में अगर हम बात करते हैं तो मिडिवल इंडिया की बुक होती है। क्लास एट्थ में दो बुकें होती है जो कि मॉडर्न इंडिया की होती है, और फिर क्लास नाइन, टेंथ और इलेवंथ ये तीनों वर्ल्ड हिस्ट्री की बुक होती है, और क्लास ट्वेल्थ की तीन बुकें होती है जो एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न की होती है। I know confusion हुआ होगा, फिर से समझते हैं। क्लास क्लास सिक्स्थ में जो बुक है वो एंशिएंट इंडिया यानी कि प्राचीन भारत की है। क्लास सेवन्थ में जो बुक है वो मिडिवल इंडिया यानी कि मध्यकालीन भारत की है, और क्लास एट्थ की जो बुक है वो मॉडर्न इंडिया की है, ठीक है। इसके बाद में बुकें आती है नाइन से लेकर इलेवंथ जो कि वर्ल्ड हिस्ट्री की है। अपन इस वाले पोर्शन को एक बार के लिए छोड़ रहे हैं, कारण ये है कि वर्ल्ड हिस्ट्री से UPSC आजकल इतने क्वेश्चन पूछ नहीं रहा है, ना प्रीलिम्स में क्वेश्चन आते हैं ना मेंस में इतने क्वेश्चन आते हैं, तो एक बार के लिए इस पोर्शन को हम छोड़ रहे हैं। इसको आपको पढ़ना भी लास्ट में ही चाहिए और शुरुआती तौर पर इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने भी नहीं चाहिए। समझदारी के साथ में strategy बनाएंगे तो हम फायदे में रहेंगे, तो इसको हम लास्ट में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हमने कौन सी बुकें देखी, तीन बुकें देखी, सिक्स, सेवन्थ, एट्थ की। अब हम ट्वेल्थ की बुकें देखते हैं। ट्वेल्थ की हमारे पास में तीन बुकें होती है, एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न। अब हम चीज़ों को समझते हैं कि हमें 90 डे चैलेंज में करना क्या है। देखिए, जब हम नॉर्मली NCERT पढ़ते हैं तो एस्पिरेंट करता क्या है, सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की बुकों को उठाता और पढ़ने लगता है। पहले सिक्स, फिर सेवन्थ, फिर एट्थ, फिर नाइन्थ, फिर टेंथ, फिर ट्वेल्थ, इलेवंथ और फिर ट्वेल्थ पे पहुंचता है, ठीक है। अब हम समझे हम गलती क्या करते हैं कि लाइक अगर मैं आपको यहीं पे बात बताता हूँ, हिस्ट्री में अगर हम बात करते हैं तो अगर हम सिक्स के NCERT की बात करेंगे तो सबसे पहले हम एंशिएंट इंडिया को पढ़ेंगे, और जब हम ट्वेल्थ के NCERT को पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम एंशिएंट इंडिया को पढ़ेंगे। और होगा क्या, सिक्स में जो एंशिएंट इंडिया में लिखा हुआ है और ट्वेल्थ में जो एंशिएंट इंडिया में लिखा हुआ है उसमें ऑलमोस्ट सिमिलरिटी रहेगी। लाइक कहने का मतलब अगर हमें सिक्स में 80 पेज देखने को मिलते हैं तो हमें ट्वेल्थ में, मैं एक एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है, ट्वेल्थ में 140 पेज देखने को मिलते हैं, पर आप यकीन कीजिए ये जो 80 पेज है वो इन 140 पेज के अंदर शामिल है। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा तो अपन लाइव पढ़ते हैं। <clears throat> ये क्लास सिक्स के NCERT है, ठीक है। अगर आप इसको खोलते हैं और इसका आप इंडेक्स उठा के देखते हैं, मैंने यहाँ पर हिंदी मीडियम की NCERT ली है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि मैं बार बार इंग्लिश को ज़्यादा बढ़ावा दे रहा हूँ, तो आप एक बार हिंदी मीडियम से समझते हैं। ये जो शुरुआत के आप जो तीन चैप्टर देख रहे हैं ये यूजुअली सिर्फ हिस्ट्री को पढ़ना कैसे है उसका रिगार्डिंग है, तो इसको आप मोटा मोटे तौर पे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है भी नहीं, इसको एक बार के लिए समझेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। और यहाँ से ज़्यादा नोट्स बनाने की भी देर नहीं है, सिर्फ एक बेसिक समझने की हिस्ट्री को पढ़ना कैसे है। इसके बाद में शुरू होता है मेन पोर्शन, यहाँ से आरंभिक नगर के बारे में शुरू होती है और यहाँ से आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में जानकारी देखने को मिलती है, और फिर यहाँ से आपको देखने को मिलती है मौर्यकालीन एम्पायर के बारे में जानकारी देखने को मिलती है, फिर अशोकन के बारे में एम्पायर जानकारी देखने को मिलती है, व्यापारी, यात्रा और तीर्थयात्री इनके बारे में जानकारी देखने को मिलती है। समझ में नहीं आ रहा मुझे पता है, पर अपन जो समझने की कोशिश करें उसको समझते हैं। ये हमने एक बार सिक्स के NCERT देखी ना, हम अभी ट्वेल्थ के NCERT को देखते हैं जो कि एंशिएंट इंडिया की है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे आते हैं तो हमें क्या चीज़ें समझ में आती है। शुरुआत में हमें यहाँ पर भी वही इंडस वैली सिविलाइजेशन के सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग क्वेश्चंस देखने को मिल जाते हैं। राजा, किसान और नगर, जो आरंभिक राज्य थे, जो आपने शुरुआत में जो सिक्स में पढ़े, वही चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं।
ओके, सो अब यहाँ पे थे, अब देखिए हम वहाँ पे पढ़ रहे थे तीर्थ यात्रा के रिगार्डिंग हमने कुछ एक चैप्टर पढ़ा था और यहाँ पे यात्रियों के नज़र से इतिहास को समझने की जानकारी यहाँ पे दे रखी है। तो आप एक चीज़ को समझिए कि ऑलमोस्ट जो चीज़ें हम सिक्स में पढ़ रहे हैं उसी को इन्होंने ट्वेल्थ के अंदर बड़े फॉर्मेट में लिख के दिया है। लाइक अगर आप सिक्स्थ में कुछ चीज़ें पढ़ रहे हैं तो आपको बेसिक वहाँ पे बताया गया है और उसी बेसिक को एडवांस लेवल पे ट्वेल्थ में बताया गया है। अगर आपने सच में भी NCERT थोड़ा बहुत भी अगर आप याद कर पा रहे हैं तो आपने देखा होगा कि जिस समय हम स्कूल में NCERT पढ़ते थे तो एक चीज़ें होती थी कि किसी भी चैप्टर के पीछे लिखा हुआ होता कि आगे हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे, नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में एडवांस लेवल पे हम चले जाते थे। तो अब हमें करना क्या है उस बात को समझिए। ये हमने समझा कि NCERT लिखी हुई कैसे है। नॉर्मल एस्पिरेंट पढ़ेगा सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक और एक एडवांस एस्पिरेंट पढ़ेगा जो सच में रियली में जानता है कि NCERT को पढ़ना कैसे है, वो पढ़ेगा ट्वेल्थ से लेकर सिक्स तक। क्यों, वो बात को समझिए। लाइक अगर आपने सिक्स की एंशिएंट इंडिया की जो बुक है इसको पढ़ने में अगर आपको लगते हैं पांच दिन, और आप देखेंगे कि ट्वेल्थ की जो बुक है इसको पढ़ने में आपको टाइम लगता है छह से सात दिन, ठीक है। एक एग्जाम्पल के तौर पर अपन समझते हैं, ठीक है। अगर आप शुरुआत में ट्वेल्थ की NCERT को देते हैं तो आपको ये जो सात दिन लगने वाले नहीं, आपके आठ दिन लगेंगे। कारण ये कि आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, फाउंडेशन नहीं है तो आपको समझने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। बट बिलीव मी, जब आप वापस सिक्स की NCERT पढ़ेंगे तो आप दो दिन में ही NCERT को फिनिश कर पाएंगे। तो ओवरऑल आप दस दिन में NCERT को फिनिश कर पाएंगे और यहाँ पे आप बारह दिन में फिनिश कर पाएंगे। मैं आपको मोटा मोटी तौर पर जितने भी एस्पिरेंट है सबको एक साथ लेके देख रहा हूँ। अगर आप एक सच में ढंग से इन चीज़ों को पढ़ते हैं ना तो टेंथ डे भी ज़्यादा बताए, आप इसको आराम से सात से आठ दिन में दोनों बुकों को मिलाकर पढ़ सकते हैं। ये चीज़ आपको हर एक सब्जेक्ट के लिए फॉलो करनी है। अगर आप इसको हर एक सब्जेक्ट के लिए फॉलो करते हैं तो एक टाइम के बाद आप पाएंगे कि ये टेक्निक हर एक सब्जेक्ट पे अप्लाई होती है। अगर आपको बिलीव नहीं आ रहा देन मैं आपको पॉलिटी के लिए बता सकता हूँ। पॉलिटी के लिए अपन खोलते हैं, इंग्लिश मीडियम के लिए NCERT देख लेते हैं, राइट, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ नाइन्थ की एट्थ की NCERT को अपन देखते हैं, ठीक है। ओके, ठीक है, ये हमने एट्थ की NCERT खोली है, इसका चैप्टर नंबर सेकंड पढ़िए जो कि दे रखा है सेकुलरिज्म के रिगार्डिंग दे रखा है, ठीक है। इसके साथ में जो आगे की चीज़ें आपको पता होगी कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, जो कॉन्स्टिट्यूशन के इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताया गया, क्या चीज़ें क्या है, इसके बारे में बेसिक चीज़ें लिखी गई है। हम NCERT को नहीं समझ रहे, हम समझ रहे हैं NCERT के अंदर चीज़ों को 90 डे में फिनिश कैसे करना है। ये हमने एट्थ के NCERT के दो चैप्टर पढ़े, आगे की भी चीज़ें आपको सेम देखने को मिलेगी। मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। अगर आप यहीं पे क्लास इलेवंथ के NCERT उठाते हैं जो कि पॉलिटिकल साइंस की है, यहाँ पे देखिए जो चैप्टर जो चैप्टर हमने अंडरस्टैंडिंग ऑफ सोशलिज्म करके पढ़ी थी वही चैप्टर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। चैप्टर चैप्टर एट में देखने को मिल जाएगा सोशलिज्म करके। आप चीज़ों को समझिए, जो चीज़ हमने शुरुआत में वहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन के रिगार्डिंग पढ़ी थी वो यहाँ पे पॉलिटिकल थ्योरी एंड इंट्रोडक्शन करके आपको फर्स्ट चैप्टर देखने को मिल जाएगा। तो जो चीज़ें हम क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ में पढ़ रहे हैं वो चीज़ें आपको वापस से इलेवंथ और ट्वेल्थ में देखने को मिल रही है। तो हमें करना क्या है कि जो टेक्निक हम ऊपर से नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रहे थे, हमें उसी टेक्निक को ऊपर से नीचे की तरफ लानी है। आप इस चीज़ को याद रखेंगे, जब हम ऊपर से नीचे आएंगे ना तो ऊपर वाले चैप्टर को पढ़ने में हमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा, पर नीचे वाला को पढ़ने में बहुत कम टाइम लगेगा, नीचे वाले क्लास को पढ़ने में। तो ओवरऑल ओवरऑल हम टाइम को बचा लेंगे और हमारा तरीका इतना सही रहेगा, इतना सॉलिड रहेगा कि हम जिस क्लास को पढ़ने में ज़्यादा टाइम लगा रहे थे उसको हम कम टाइम में पढ़ पाएंगे। अक्सर इस बात को बोला भी जाता है कि अगर आप UPSC की कोचिंग करने वाले हैं और अगर आपने कोचिंग की है तो आप जो बंदा बिना कोचिंग किए NCERT को पढ़ता है, जो बंदा कोचिंग करके NCERT को पढ़ता है, पूरी कोचिंग होने के बाद में मानो कि आपने NCERT नहीं पढ़ी थी और अगर आपको मैं आपको बताऊं कि अब आपको NCERT पढ़नी है तो आप बहुत कम टाइम में NCERT पढ़ लेंगे, क्योंकि आपने बेसिक चीज़ें क्लास में पढ़ ली है। तो अब आपको NCERT में पढ़ने कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मुश्किल से एक एक बुक को आप एक एक दिन में फिनिश करेंगे। पेज कितने होते हैं? सौ से एक सौ दस पेज होते हैं और इतने पेज आराम से एक एस्पिरेंट पढ़ लेता है। अगर आपको यकीन नहीं आए और अगर आपकी इतनी स्पीड नहीं है तो आपको मिनिमम साठ से सत्तर पेज पढ़ने की स्पीड तो एक टाइम के बाद में बनानी ही पड़ेगी। अगर हम बात करते हैं टेस्ट सीरीज की, जब आप टेस्ट सीरीज सॉल्व करेंगे प्रीलिम्स की तो उसमें आराम से साठ से पैंसठ पेज होते हैं एक टेस्ट सीरीज में, और एक बंदा रोजाना के पाँच से छः घंटे में एक टेस्ट सीरीज फिनिश करता है, पढ़ के रिवाइज करके, उसके सेपरेटली उसका एनालिसिस करके, तो वो पाँच छः घंटे में आराम से साठ से पैंसठ पेज अगर आपके पढ़ने की स्पीड है तभी आप इस सिलेबस को कम टाइम में फिनिश कर पाएंगे। तो इतनी आपकी स्पीड होनी चाहिए और एक टाइम के बाद में आपको इतनी स्पीड बनानी चाहिए। और खासकर NCERT जैसे सब्जेक्ट में, मान लिया कि आप एडवांस लेवल पे इकोनॉमी जैसे सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बट बाकी चीज़ों में टाइम कम लगना चाहिए। ये हमने समझा 90 डे में चीज़ों को पढ़ना कैसे है। अगर हम डाउन से ऊपर की तरफ जाएंगे तो चीज़ें टाइम ज़्यादा लगेगी और ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो बिलीव मी 90 day more than enough है इन चीज़ों को पढ़ने में। नाउ इसके साथ में दो तीन चीज़ें और मैं आपको बता देता हूँ। लाइक अगर आप NCERT पढ़ रहे हैं <clears throat> अगर आप NCERT पढ़ रहे हैं और अगर आपको यूट्यूब पे NCERT के लेक्चर देखने को मिल जाते हैं, लाइक आप जब इन्वायरमेंट और इकोनॉमी जैसे सब्जेक्ट पढ़ेंगे तब आपको NCERT में थोड़ी सी दिक्कत होगी या आपको समझ में आएंगे नहीं, तो इसके लिए आप यूट्यूब पे लेक्चर देख सकते हैं और आप लेक्चर देखेंगे तो आपको NCERT में ओवरऑल हेल्प होगी। बट इस बात को ध्यान रखिएगा कि हर एक चीज़ के लिए यूट्यूब के लेक्चर देखना भी आपको पैरालाइज कर सकता है। तो आप पहले कोशिश करेंगे कि बुक से पढ़ने की, अगर आपको समझ में आता है तो आप बुक से ही पढ़ डालिए, बुक से पढ़ने में टाइम कम लगता है। और अगर आपको समझ में नहीं आता है तो आप यूट्यूब पे आ सकते हैं। बाकी तरीका ऊपर से नीचे की तरफ लेंगे तो आपको पढ़ने में कम टाइम लगेगा, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए।
इन सबके साथ में लाइक अगर मैंने आपको पॉलिटी की बात की, अगर आपको पॉलिटी के डिटेल नोट्स की नीड है, जो चीज़ आप NCERT को पढ़ने के बाद में आपको लगता है कि आपको डिटेल नोट्स की नीड है, then you can tell me through the comment section. मैं आपको कंप्लीट नोट्स टेलीग्राम के माध्यम से प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर आपको नीचे व्हाट्सअप नंबर भी देखने को मिल जाएंगे, आप डायरेक्ट व्हाट्सअप पे बात कर सकते हैं। इन सभी के साथ में यहाँ पर मैंने इन्वायरमेंट के नोट्स भी बना रखे हैं, तो आपको अगर इन्वायरमेंट के नोट्स की नीड है तो आप मेरे से डायरेक्ट मांग सकते हैं। सो ये सारा तरीका था चीज़ों के बारे में जो बताने का। इन सब के साथ में टेलीग्राम चैनल की लिंक है, आप टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कीजिएगा। टेलीग्राम के माध्यम से आपको UPSC के रिगार्डिंग जितने भी डाउट है वो सॉल्व हो जाएंगे। और अभी टेलीग्राम पे मैंने जैसे कि ये सारी NCERT तो डाल ही रखी है, जो जो इंपॉर्टेंट NCERT है वो, इन सब के साथ में यहीं पे हमने टेलीग्राम पे एक डिस्कशन ग्रुप भी बनाया है जो कि एस्पिरेंट के लिए है, जो कि आपको इसी टेलीग्राम चैनल से रिलेटेड देखने को मिल जाएगा, इन्फो UPSC 2025 aspirant group करके। यहाँ पे आपको बहुत सारे एस्पिरेंट के साथ में बातें करने का मौका भी मिल जाएगा, ठीक है। सो इस कारवा को हम बढ़ाते हैं और चीज़ों को बहुत डिटेल में पढ़ना शुरू कर रहे हैं। अगर आपको लगता है कि इस टाइप के वीडियोस से आपको थोड़ी भी हेल्प हो रही है तो आप लाइक और कमेंट करके जरूर बताइएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, ऐसे वीडियोस के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, साथ साथ में पढ़ते भी रहिए। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।